आपका चोथा अध्याय रसाइनिक आबंधन एवं आणविक सरशना इसके कुछ बिंदों के बारे में हमने कल चर्चा किया था जिसमें हमने पढ़ा था कि वी वास्तों में परमानों से अनु कैसे बनता है अनु जो होता है वो कितने तरह का बंग बनाता है तो हमने आपको कल रसाइनिक आबंध में पहला बंध जो आपका होता है आइनिक बंध उसके बारे में बताया था आयनिक बन जब होता है बन बनता है तो परमाणूं के बीच इलेक्ट्रोनों की क्या होता है एक इलेक्ट्रोन देता है एक परमाणूं और दूसरा जैसे आपने उधारन देखा था कल sodium था वो electron देता था और chlorine क्या करता था electron ग्रहन करता था जो देता है उसके उपर proton के संख्या बढ़ने के कारण धनावेश आता है ये चीज़ा आप हमेशा याद रखेंगे कभी कभी आपके मन में आता है कि proton electron दिया है इसलिए धन हो गया है ऐसा नहीं होता है इसके नाभीग म proton बढ़ जाता है चूकी इसलिए इस पर धनावेश लगता है और chlorine में चूकी electron की संख्या बढ़ी है प्रोटान कम हो गए इसलिए जितने electron वो ग्रहन करता है उसके उपर उतने ही रिनावेश आते हैं इन दोनों के बीच आइनों के बीच बनने वाला या बन जो था पहला व सरसोजगबंद है इसमें यह बन तभी बनता है किसी परमाणू के बीच जब दोनों की विद्धूत्रेनात्मक्ता में ज्यादा अंतर ना हो इन दोनों की विद्धूत्रेनात्मक्ता में बहुत अंतर है एक बहुत ज्यादा धन विद्धूती है दूसरा बहुत अधिक रि नहीं है, समान जैसे आपके परमाणू हैं, जैसे दो कारवन परमाणू हैं, दोनों की विध्धुत्रेनात्मक्त बराबर है, तो इनके भी जो बन बनता है, हमने क्या बताया था, वो कैसा था, सहसयोजग, ये जो एक लाइन है आपकी, इसमें एक इलेक्ट्रोन इसका रहता ह सांधेदारी में और दूसरा, दूसरे कारवन का है, मतलब एक बन बनने में, एक सहसयोजग बन बनने में, एक जोड़ी इलेक्ट्रोन की सांधेदारी होती है, कल आपको हमने चर्चा में बताया था, कि बहुबन भी होता है, सहसोजग बन तीन तरह का होता है, सहसोजग बन इकल बंध, दूसरा बंध होता है, बी बंध, और तीसरा बहु बंध के अंतरगर्द, बी बंध और त्री बंध आपका आता है. एकलबन का मतलब होता है जैसे आपका हाइट्रोजन का बनना हाइट्रोजन के अंतिम कक्ष में पहले हाइट्रोजन के अंतिम कक्ष में मानिए एक इलेक्ट्रोन होता है 1S1 इसके electronic विन्यास है दूसरे hydrogen के भी अंतिम कक्षा में एक electron होता है अब दोनों ने अपने electron की साज्येदारी की sharing का मतलब होता है हम अगर आप दो बच्चों के बीच एक pen और एक pencil है और आपको दोनों की आउशकता है ठीक है तो आप क्या करोगे? उस पर आपका दोनों बीच में रख दिये और दोनों का बराबर अधिकार हो जाएगा उसी तरह से जब सासोजग बंद बनता है तो उस समय जो electron जो होते हैं बंद में दोनों के नाभीक के बीच होते हैं सासोजग बन की यही एक विशेष्टा होती है कि जो electron pair है, दो electron एक pair मतलब दो electron यह हमेशा इस दोनों के नाभीक के बीच होता है और दोनों का, दोनों ही नाभीक का या दोनों ही परमाणों का उसमें बराबर का हिस्सा रहता है तो इस तरह से अगर एक electron की साजेदारी हुई थी तो दोनों के बीच एक सासोजग बन बना था जिसे हम एक लाइन से दर्शाते हैं दूसरा जब हमने आपको oxygen बताया था उसमें oxygen O2 या आपका H2 अनू का बनना था hydrogen के अनू का बनना अगर हम oxygen के अनू के बनने की बात करते हैं तो oxygen का जो valency cell होता है valency cell यासे उजगता कोश जिसको हम अन्तिम कक्ष बोलते हैं ठीके उसमें हम कितने electron लेंगे परमाणू का क्रमांग होता है oxygen का 8 पहली कक्षा में 2 electron और दूसरी कक्षा में 6 तो पहला oxygen इसके अन्तिम कक्ष में कुल कितने electron है इसको अपना अस्टप पूरा करने के लिए कितने electron किया शकता है 2 electron कि अगर 2 electron इसको कहीं से मिलता है तो इसके अन्तिम कक्ष में कितने electron हो जाएंगे 8 दूसरा oxygen अगर हम लेते हैं तो उसके भी अंतिम कक्ष में 2, 2, 4 और 2, 6 है दोनों oxygen ने सबसे पहले एक एक electron की सांजेदारी की उसके बाद क्या किया है एक और जोड़ी electron की सांजेदारी की एक जोड़ी जब electron की सांजेदारी की तो पहला सा सोजग बन बना oxygen, single oxygen और दूसरा electron का जब सांजेदारी हुआ तो वहाँ पे डबल बन बनता है तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जब एक electron की सांजेदारी होती है एक electron की तो single बन बनता है एक double electron या दो-दो electron की सांजेदारी होती है तो दो double बन बनता है एक चीज आप याद रखेंगे जो सांसो जग बंध है वो दो तरह का होता है सिग्मा बंध और पाई बंध तो यहाँ पर जब भी आगे आप पढ़ेंगे इसी पार्ट में है इसके बारे में विस्ट्रित में हाइट्रोजन हाइट्रोजन में अगर सिंगल बंध है कभी भी कहीं भी सिंगल बंध है सांसो जग बंध कैसा है अगर सिंगल है तो हमेशा याद रखेंगे वो कौन सा बंध होता है सिग्मा इसको हम बोलते हैं सिग्मा लेकिन अगर हम डबल बंध की बात करते हैं तो सिग्म एक बन सिग्मा होता है और दूसरा बन हमेशा क्या होता है पाई बन होता है तो इससे हमको यह पता चलता है कि सिग्मा बन अकेले हो सकता है मैंने यह बोला कि सिग्मा बन होता है सिंगल होता है तो क्या होता है केवल सिग्मा पाई बन नहीं होता तो आप यह याद रखेंगे कि सिग्मा बंध होता है वो अकेले पाया जा सकता है लेकिन पाई बंध कभी भी अकेले नहीं होता हूँ हमेशा किसके साथ होता है सिग्मा बंध के साथ अगर हम तीरवर्ण की बात करते हैं तो ऑक्सीजन के बाद तीसरे इस परमानुक्रमांग साथ नाइट्रोजन इसमें अंतिम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? नाइट्रोजन के अंतिम कक्ष में भी आपका तीन इलेक्ट्रॉन शेरिंग करेंगे और बचे आपके कितने इलेक्ट्रॉन है? पाँच में से तिन तिन इलक्ट्रोन की सांजेदारी होगी देख लिजे दो तिन पाँच तिन दो पाँच अंतिम कक्ष में तिन दो पाँच अंतिम कक्ष में और तिन तिन इलक्ट्रोन की होनों ने सांजेदारी की है तो इस तरह से इनके पास 5-3 कितने इलेक्ट्रोन हो गए 8 इलेक्ट्रोन तो हम पहला साजेदारी हुआ तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच सिंगल बन बना फी दूसरे जोड़ी इलेक्ट्रोन से डबल बन बना और तीसरे जोड़ी इलेक्ट्रोन जो है साजेदारी से कितना बंद बनता है तीसरा या त्रिपल बंद जिसको हम N, ट्रिपल बंद, N कहते हैं इसमें भी आप याद रखेंगे केवल त्रिपल बंद में एक बंद ही सीगमा होता है बाकी दो बंद कैसे होते हैं? पाई होता है तीन से ज़्यादा बंदों की अभी तक होज नहीं हुआ है लेकिन अगर हम बात करते कार्बन की, कार्बन चार बंद बना सकता है लेकिन ये कार्बन सिंगल सिंगल बन भी बनाता है, डबल बन भी बनाता है, ट्रिपल बन भी बनाता है, लेकिन अगर इसको चार बन बनाना है, तो यहाँ पे चार हाइट्रोजन से यह सासो जगबन बनाएगा, यह चार अन्य अलग अलग परमानों से यह सासो जगबन बनात यह कार्बन कार्बन चौथा बन अभी तक देखा नहीं गया है कार्बन कितने तरह के बन बनाता है तीन तरह का कार्बन कार्बन सिंगल बन कार्बन कार्बन डबल बन और कार्बन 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 हमने अभी आपको एकल बन, दी बन, त्री बन बताया, उसी में मैंने आपको कुछ इलेक्ट्रॉन दिखाये थे, जैसे हमने ऑक्सीजन में बोला था कि 6 इलेक्ट्रॉन होता है, अन्तिम कक्ष में, 2, 2, 4, 2, 6, आप लोग देख रहे होंगे कि ये दोनों जोडी है जो वो बंद बनाने में भाग ले रहे हैं, लेकिन बांकी इलेक्ट्रॉन जो अंदर के और है, 6 में से 4 इलेक्ट्रॉन है, वो बंडिंग में भाग नहीं ले रहे हैं, या बंद बनाने में भाग नहीं ले रहे हैं, इन इ इलेक्ट्रोन कहा जाता है और इंग्लिश में इसी को नान बॉन्डिंग इलेक्ट्रोन या लोन पेर कहती हैं फिर से सुन लीजिए जब वैलेंसी सेल में या सेंजगता कोश में कुछ इलेक्ट्रोन के यूग मो होते हैं जो बन बनाने में भाग नहीं लेते हैं उसको हम एक द्वी बन त्री बन ये सासोजग बन्द के प्रकार्थ है इन में क्या-क्या गुण होते हैं इन गुणों की हम चर्चा करते हैं अगला लेते हैं सासोजग बन्द के गुण सासोजग बन्दों के गुण हमने कितने तरह के बन्द देखें तीन बन सिंकल बन डबल बन ट्रीपल बन एकल द्वी और त्री बन अगला इसके बहुबन्द के गुण बहु बंध के या सरसोजग बंधों के जो प्रकार है उनके गुण पहला गुण है इसकी बंधन उर्जा या इसी को हम बोलते हैं बंध उर्जा बंध उर्जा किसे कहते हैं तो हमने बोला एक परमानू दूसरे परमानू के साथ इलेक्ट्रोनों की सांज्यदारी करता है या बंध बनाता है चाहे वो कोई भी बंध हो चाहे वो यह भी दूसरे ओजी हो तो उस वेसे उसकी जो उर्जा होती है अधिक होती है वो आई स्थाई होता है लेकिन जैसे ही परमानू से अनू बनता है दोनों को हम बान देते हैं कौन से बंसे सांसो जग बंसे तो परमानू में एक स्थाई तो आता है और उसके उर्जा में कमी होती है या बंध बनने के दरान उर्जा है वो मुक्त होती है उसी उर्जा को हम कौनसी उर्जा कहते हैं बंध उर्जा जिस अणू की बंध उर्जा जितनी अधिक होगी आप इतना याद रखेंगे जिसकी बंध उर्जा जितनी अधिक होगी वह उतना ही अधिक इस्थाई होगा उसका बंध उतना ही म कारवन कारवन के बीच माल लीजे आपका सिंगल बंध है एकल बंध डबल बंध और तीसरा ट्रिपल बंध ये त्री बंध आप खुद सोचिए मैंने दो परमानू को एक रसी से जोड़ा एक बंध से जोड़ा है है ना तो वो कम मजबूती से जुड़े हैं तो उनकी बंध उर्जा कैसी होगी कम होगी ठीक है क्योंकि वो उतनी स्थाई नहीं होंगे अब मैंने दो परमानू को दो-दो इलेक्ट्रों की शेरिंग करके डबल बंध से जोड़ दिया है तो डबल बंध से जुड़ गया मतलब हमने दो-दो रसी से उसको बंध दिया है दोनों के से अगर हम उनकी बंडिंग को देखते हैं तो यह बंध क्या होगा सबसे मजबूत होगा उल्टा भी सोची आप उल्टा कैसे सोचेंगे अगर हम ट्रिपल बंध को तोड़ेंगे तो हम ज्यादा उर्जा देनी पड़ेगी जिसको हम वियोजन उर्जा कहेंगे डबल बंध को तोड़ेंगे तो दोई बन को तोड़ना है तो कम उर्जा देंगे और सिंगल को देंगे तो और कम उर्जा देंगे तो इनकी वियोजन उर्जा इधर सिंगल बन की और घटेगी और बंधन उर्जा कैसी होगी बढ़ेगी कार्बन कार्बन सिंगल बन अगर हम उधारन लेत हैं कि आपकी पुस्तक में बहुत सारे उधारन है जैसे कार्बन कार्बन के बीच देखिए 300 सिंगल बन होता है तो 347 किलो जूल पर मूल उर्जा मुक्ध होती है अगर कार्बन कार्बन के बीच आपका डबल बन दिया है तो 619 किलो जूल पर मोल उर्जा आपका पहला मैंने बोला कितना 347 डबल वाले का कितना बोजी हूं यह आपका है 347 किलो जूल पर मोल दूसरा है आपका 619 किलो जूल पर मोल और अगर हम ट्रिपल बन की बात करते हैं तो यह हमारा 811 किलो जूल पर मोल कहने का मतला एक कल बन से जादा डबल बन का है बंधन उर्जा डबल बन से जादा ट्रिपल बन का है यहां तो दोनों समान पर मानू दिख रहे हैं आपको यह भी कार्बन और यह भी क्या है कार्बन है अगर हम अलग अलग लेते हैं जैसे हम सबसे पहले लेते हैं नाइट्रोजन नाइट्रोजन सिंगल बन में तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन सिंगल बन में दिया है आप का 169 किलो जूल पर मूल उसी तरह से देखिए कार्बन और ऑक्सीजन के बीच अगर ले रहे हैं तो देखिए 700 कार्बन डबल बन ऑक्सीजन 748 बढ़ गया है मान अगर हम तीसरा लेते हैं कार्बन और ट्रिपल बन नाइट्रोजन के बीच तो इसका मान और अधिक है 890 कहने का मतलब सिंगल से जादा बंधूर्ज़ा डबल की है और डबल से जादा ट्रिपल बंध की बंधूर्ज़ा होती है अगला पॉइंट हम इसी में लेते हैं, बंध उर्जा के बाद सासो जग बंध होते हैं, उसमें दूसरा गुण होता है, इनकी बंध लंबाई बंध लंबाई किसे कहते हैं, इसी को हम इंगलिश में बाद लेंद कहते हैं, मैंने बोला दो परमानू पहला और दूसरा आप खुद कलपना कीजिए, दोनों के बहरी कक्षक में इलेक्टरॉन हैं, पास लाओंगी तो क्या होगा पहले, और बहुत ज़्यादा पास लाओंगी तो प्रतिकर्शन होगा होगा कि नहीं दोनों के इलेक्ट्रोन एक दूसरे को प्रतिकर्शित करेंगे दोनों के नाभीक भी एक दूसरे को प्रतिकर्शित करेंगे थोड़ा दूर ले जाओंगी तो आकर्शन होगा एक निशित सीमा होगी जहाँ पे आकर्षन और प्रतिकर्षन सामजस्य में होगी यहाँ पे नाभीक का इस्थायतु दोनों नाभीक मतलब उनके परमानु है वो बहुत ज्यादा इस्थाय हो जाते हैं जब अनु से परमानु से अनु बनता है तो दोनों परमानु के बीच एक ऐसी दूरी होती है जहाँ पर उनका इस्थायत्व सबसे अधिक होता है उसी दूरी को हम क्रांतिक दूरी कहते हैं और क्रांतिक दूरी पर जो दोनों परमानों के बीच की दूरी है उसको हम उसकी बंध लंबाई कहते हैं बंध लंबाई है सबकी अलग अलग होगी अगर हम कार्वन कार्वन सिंगल बंध कार्वन कार्वन डबल बंध और कार्वन कार्वन ट्रिपल बंध की बात करते हैं तो कार्वन कार्वन जो एकल बंध है यह सिंगल बंध है इसमें आप खुद कलपना कीजिए एक एक अब सांजेदारी है, तो उस समय उतना मजबूत बंध नहीं है, तो इनका बंध लंबाई सबसे अधिक होगा, किसका सबसे अधिक होगा, किसका सबसे अधिक होगा, सिंगल बंध का, अगर हम डबल बंध की बात करते हैं, तो इनकी दूरी और कम हो जाएगी, दो-दो आकरश बंद लंबाई डबल बंद की होगी और सबसे कम लंबाई किसकी होगी डिपल बंद की होती है कहने का मतलब अगर हम तीनों बंद को लेते हैं मान दिये हैं आपके कार्बन कार्बन के बीच अगर सिंगल बंद है तो लंबाई देख लीजे पुस्तक में बहुत सारे मान हैं ए 1.5 एक स्ट्रॉम लंबाई को हमेशा किसमे ना पा जाता है एक स्ट्रॉम में और अगर कार्बन कार्बन के बीज डबल बंद है तो 1.331.33 एक स्ट्रॉम है और अगर हम कार्बन कार्बन के बीज ट्रिपल बंद लेते हैं तो 1.2 एक स्ट्रॉम होता है कहने का मतलब है एकल बंध सबसे अधिक लंबा होता है लंबाई बंध लंबाई अधिक होती है डबल बंध की सिंगल बंध से कम होती है और ट्रिपल बंध की बंध लंबाई सबसे कम होती है इस तरह से दोगबुन हमने देखा पहला बंध उर्जा दूसरा है बंध लंबाई इस तरह से हम बंद लंबाई के बाद इसका तीसरा जो गुण है उसको लेते हैं तीसरा इसका सासो जगबन का गुण होता है क्रियाशील्टा क्रियाशील्टा की बात करते हैं तो इसमें आप देखिए जब सिंगल बंद या एकल बंद होता है तो इसमें सासो जगब में बीज में केवल एक जोड़ी इलेक्ट्रॉन होता है डबल बंद होता है तो दोनों के बीज चार जोड़ी या चार इलेक्ट्रॉन होते हैं या ट्रिपल बंद होता है तो आपके तीन जोड़ी तीन पेयर या छे इलेक्ट्रोन होते हैं आप लोगों को अगर हम क्रिया शिल्टा की बात करते हैं तो क्रिया शिल्टा इलेक्ट्रोन के कारण होती है सिंगल बन में इलेक्ट्रोन बीच में कम है डबल बन में उससे जादा है और ट्रिपल बन में उससे भी जादा है तो अगर कोई अभी करमक डाला जाएगा चाहे वो ना भी किस नहीं ही हो चाहे वो इलेक्ट्रोन इस नहीं हो तो सबसे पहले आकरमन उसके इनहीं इलेक्ट्रोन पर होता है यहीं के बंद तूटते हैं अगर हम क्रियाशिल्टा को देखेंगे तो सबसे पहले जो आपका त्री बंद है ट्रिपल बंद है इसकी क्रियाशिल्टा सबसे ज़्यादा होगी जब क्यो जादा होगी इसका एक बंद एक एक इलक्ट्रोन फ्री हो जाएगा और वो बांडिंग में भाग ले सकता है बंद बना सकता है और अगर अभी कर्मक मिले तो इसका दूसरा बंद भी तूट के बंद बना सकता है दूसरे परमानों के साथ अगर इसको और अभी कर्मक मिले तो इसका तीसरा बन भी टूट सक contexts मतलब इसकी क्रिया शीलता सबसे अधिक है अगर हम gonna double one की बात करते हैं तो इसमें अगर हम अभी कर्मत डालेंगे तो पहले एकी बंद तूटेगा, फिर दूसरा बंद तूटेगा, उतनी ज़्यादा क्रियाशीलता इसकी नहीं है, और अगर हम सिंगल बंद की बात करते हैं, तो थोड़े समय में ही इसकी क्रियाशीलता कैसी हो जाएगी, खतम हो जाएगी, कोकि यह कई बंद है, वो दूसरे से बना लेगा, तो इस तरह से हम कहेंगे, कि सिंगल बंद या एकल बंद से ज़्यादा क्रियाशीलता कौन होता है, डबल बंद, और डबल बंद से भी ज़्यादा क्रियाशीलता कौन दिखाता है, जहां पे ट्रिपल बं पाया जाता है, अगला इसका गुण होता है, हम इसमें योग का भी गुण पाया जाता है, अब ये योग अगला गुण आपकी पुस्तक में नहीं दिया है, लेकिन आप ये याद रखेंगे कि इन में योग अभिक्रियाएं भी होती है, कौन-कौन से में योग होगा, कार्ब कार्बन में योग नहीं हो सकता क्योंकि कार्बन कार्बन सिंगल बन जो होता है उसमें तूटने के बाद और कहीं से जुड़ने की कोई संभावना नहीं है लेकिन अगर हम इस दो बन को तोड़ दें कार्बन की सेवजगता चार होती है एक दो आपका यहां दो यहां से बन को एक तोड़ दूं तो यहां पे और हाइट्रोजन या कोई अन्य परमाणू जोर सकता है याद रखेंगे कार्बन कार्बन या कोई भी परमाणू जिसमें एकल बन है उसमें योग क्रिया नहीं होती है लेकिन जहां पे कार्बन कार्बन या अन्य परमाणूं में डब तुटेगा तो और कोई परमानय योग हो सकता है। तो जाद रखेंगे एकल बंद में योग नहीं होता है। डबल बन, दूइबन या त्री बन में योग अभिक्रियाय प्रदर्शित होती है और इसी पर आपका एक उधारन अधारित है आपने दस्वें पढ़ा होगा कौन सी क्रिया पढ़िये तेल से क्या बनाना वनस्पती घी बनाना बढ़ा है आपने उसमें हम हाइट्रोजन को डालते हैं और क्या होता है घी बनता है वनस्पती घी तो वो भी इसी योग क्रिया के उधारन की अंतरगत आता है अगला हमारा बिंदू है अश्टत नियम का अपवाद हमने देखा कि जब बहुत सारे अनू बनाए हमने तो सारे अनू में अभी तक क्या देखा है आठ इलेक्ट्रोण अंतिम के पूरे होते थे जो भी परमानू भाग ले रहा है उसमें सभी में कितने कितने अंतिम कक्ष्मिया इलेक्ट्रोण दिखते थे आपको आठ इलेक्ट्रोण लेकिन कुछ अणू ऐसे भी ग्यात हैं जिसमें इलेक्ट्रोण की संख्या आठ से कम भी है जिसको हम इलेक्ट्रोण न्यून योग कहते हैं या कुछ अणू ऐसे भी है जिसमें लट्रोन की संख्या 8 से अधिक यने 10 या 12 भी है इसको इस नियम ने नहीं समझाया तो हम कुछ अपवाद की चर्चा करते हैं पहला देखिए हाइट्रोजन का अणू अगर हम हाइट्रोजन के अणू को लेते हैं इसमें अगर हम हाइट्रोजन के अणू का बनना देखते हैं तो हाइट्रोजन के पहले कक्षा में एक दूसरे हाइट्रोजन के भी अंतिम कक्षा में एक अंतिम कक्षा में एक एक मिला के कितने एलेक्ट्रोण हो रहे हैं दो, 8 हो रहे हैं क्या, नहीं कहने का मतलब यह क्या है, एक नियम का पुआद है, इसके अंतिम कक्ष बहुत को इसने इस्थाई तो 2 इलेक्ट्रॉन मिला के ही कल लिया, H2 कानू प्रकृती में पाया जाता है कहने का मतलब इसमें अस्टक नहीं है फिर भी यह कैसा है इस्थाई है उसी तरह से अगर हम पानी का समरचना देखते हैं तो ऑक्सीजन में दो दो चार एक ऑक्सीजन एक हाइट्रोजन से दूसरा हाइट्रोजन से ऑक्सीजन एक सिंगल बनाता है ऑक्सीजन के तो अस्टक पूरे हो रहे हैं दो दो चार दो चार और एक एक इसको मिला है हाइट्रोजन से टोटल इसके आठ हो गए ऑक्सीजन के तो आठ हो रहे हैं आप ध्यान देंगे लेकिन हाइट्रोजन में कितने हैं अंतिम में दो दो तो यह भी क्या है आ का अस्टकनियम का अपवाद है कि जरुरी नहीं है कि अनु बनने के लिए अन्तिम कक्ष में आठट इलेक्ट्रॉन हो कुछ परमानों से जब अनु बनता है तो अन्तिम कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं और वो अनु प्रकृति में पाया भी चाता है और अपवाद लेते हैं मैंने अभी थोड़े देर पहले बताया हमने बोला इसमें 8 से कम है उसी इसके पहले थोड़ा बताई थी कि 8 से अधिक इलेक्ट्रॉन भी पाये जा सकते हैं उधारन के लिए हम लेते हैं PCL5 फास्पोरस पिंटा क्लोराइड फास्पोरस पिंटा मतलब 5 क्लोराइड का उधारन लेते हैं फास्पोरस का परमानुकरा मांग 15 होता है इसके अंतिम कक्ष में देख लीजे 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं 15 विवर्ग का सदस्य है इसलिए इसके अंतिम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन है 5 इसको कितरे इलेक्ट्रॉन क्या शक्ता है केवल 3 तो इसने क्लोरीन के साथ पहला क्लोरीन के अंतिम कक्ष में देखे 7 इलेक्ट्रॉन दूसरे क्लोरीन के अंतिम कक्ष में भी 7 इलेक्ट्र क्लोरीन और फासपोरास पहले ने अपना क्लोरीन के साथ कैसा बन बनाया पी सी एल आठ क्लोरीन के हैं फासपोरास के अभी कितने हो गए पाच और एक छै दूसरे क्लोरीन के साथ वो जब बन बनाया तो उसके कितने हो गए फासपोरास के साथ और क्लोरीन के कितने हो गए सोजगबन बनाया तो क्लोरीन के हो गए कि क्लोरीन के हो गए यहां पे आपके आठ और फास्पोरस के भी हो गए आठ अब आप देखिए दो क्लोरीन अभी भी बचा है तो दो क्लोरीन के साथ अगर ये केवाल क्लोरीन का ही लेक्ट्रॉन पचा है सांज़ेदारी के लिए तो अगर इस Phosphorus को ये दोनों क्लोरीन इलेक्ट्रॉन देते हैं तो 8 पहले हो चुके है Phosphorus के 9 और कितना हो गया कुल 10 इलेक्ट्रॉन तो आप देख रहे हैं कि इस Phosphorus में अस्टक से भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है 8 होना था और कितना हो रहा है 10 तो यह भी एक नियम का क्या है अपवाद है अस्टक नियम का इस अस्टक नियम के अपवाद को समझाने के लिए एक और उधारन में आपको देना चाहूंगी बोरान इलेक्ट्रॉन न्यून योगी आप लोगोंने दस्वी में लुईस अमल पढ़ा है लुईस अमल में एक उधारन पढ़ा होगा आपने बोरान ट्राई फ्लोराइड लुईस अमल होता है अमल वह होता है लुईस अमल जो इलेक्ट्रॉन को यूग्म को ग्रहन कर सकता है इसको हम electron noon योगी क्यों बोलते हैं बोरान का परमानुक्रमांग होता है पांच पहले कक्षा में दो दूसरी कक्षा में कितने electron होते हैं तीन हमने इसके अंतिम कक्ष में कुल कितने electron लिख दिये तीन फ्लोरीन जो होता है उसके अंतिंकक्ष में कुल होते हैं साथ इलेक्ट्रोन इसको मिल गया बुरान से आठ दूसरे फ्लोरीन के भी अंतिंकक्ष में कुल कितने इलेक्ट्रोन है साथ बुरान से मिल गया उसको आठ और तीसरे फ्लोरीन के अंतिम कक्ष में भी कितने इलेक्ट्रॉन हैं आपके साथ इसको एक मिल गया बुरान से हो गया इसके भी आठ अब बुरान के गिनते हैं तो पहले तीन थे और इसको तीन फ्लोरीन से मिले हैं कुल तीन और तीन कितने हो गए छे क्या अस्टक पूरा हुआ है अस्टक से कितने इलेक्ट्रॉन कम दीक रहे हैं आपको दो तो इस बुरान ट्राइफ्लोराइट यह भी प्रकृती में इस थायनो के रूप में पाया जाता है लेकिन आप याद रखेंगे कि बुरान फ्लोरा है कि यह लुइस अमलकी तरह वहार करता है यानि किसी भी लुइस सर्ट के साथ यह एक जोड़ी इलेक्ट्रॉन को ग्रहन करके अपना स्टक पूरा करता हुदारन के लिए अगर हम अमोनिया को लेंगे तो अमोनिया से लोन प्रेल लेगा और अपना स्ट्रक पूरा करता है तो इस तरह से ये अस्ट्रक्नियम के अपवाद है इस तरह के जो योगिक हैं जिन में आठ इलेक्ट्रोन से कम होते हैं जैसे बोरान फ्लोराइड, अल्मोनियम ट्राइफ्लोराइड इसको हम इलेक्ट्रोन यून योगिक कहते हैं अगला इसमें कुछ अउधार नाए दी है जैसे हमने अभी आपको बताया कि PCL5 जो बनता है PCL5 में कुल फास्पोरस के 8 की जगह कितने इलेक्ट्रोन होते हैं दस इलेक्ट्रोन तो इसके लिए एक वैज्ञानिक है उनका नाम है सजडन उन्होंने अपना एक परिकल्पना दिया इसको एकल इलेक्ट्रोन बनतुता सिध्धान्त कहते हैं कौन से सिध्धान्त की बात कर रहे हैं एकल इलेक्ट्रोन बंधुता सिध्धान्त इस सिध्धान्त में सजडन ने बताया कि जैसे हमने बोला कि फास्पोरस का पेंटाक्लोराइड बनता है तो उन्होंने क्या बोला कि प्रकृति में बंध बनने के लिए एक जोड़ी इलेक्ट्रॉन ही नीची एक अकेला इलेक्ट्रॉन भी दूसरे परमानों के साथ बंध बना सकता है फिर से सुनिए प्रकृति में कुछ ऐसे बंध भी पाजाते हैं सजडन ने कहा जिसमें परमानों के एक एक इलेक्ट्रॉन के बंधन क्या उशक्ता नहीं होती है किसी एक परमानों का एक इलेक्ट्रॉन ही बंध बनाने में भाग लेता ह उधारन के लिए आपका फास्पोरस पेंटाक्लोराइड मैंने अभी उधारन बताया था हमने बोला था कि फास्पोरस में जब तीन के साथ सरसोजगबन बना तो दो क्लोरीन जो है वो बच रहे थे और इसमें इस क्लोरीन का ही इलेक्ट्रॉन से था इसमें इन दोनों के इलेक्ट्रॉन भाग लिये थे इसका स्टक पुरा हो गया था फास्पोरस में आठ से भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हमको देखने को मिर रहे थे लेकिन यहाँ पे यह जो क्लोरीन है वो ही अपना इलेक्ट्रॉन सांजेदारी कर रहा है फास्पोरस अपना इलेक्ट्रॉन का साज़ेदारी नहीं कर रहा है और इसे हम एक तीर से दर्शाते हैं यहाँ पे जो फास्पोरस में अंतिम कख्ष में पांच इलेक्ट्रॉन हैं फिर से देखते हैं फास्पोरस के एक, दो, तीन, चार, पांच यह पांच इलेक्ट्रॉन जो हैं इसमें से दो इलेक्ट्रॉन को यह बंद बनाने के लिए क्लोरीन को दे रहा है लेकिन क्लोरीन है फास्पोरस को इलेक्ट्रॉन नहीं दे रहा है इसलिए हम जब ससोजगबन बनाए तो सीधा तीर के निशान ना लगा के हमने कौन सा चिन्न लगाया था ये लेकिन जब एकल इलेक्ट्रोन दिखाते हैं तो हम फासफोरस से ये इलेक्ट्रोन किसको मिर रहा है क्लोरीन को फासफोरस से ये इलेक्ट्रॉन किसको मिल रहा है? क्लोरीन को इसी बंद को हम क्या बोले है? सजड़न ने इस बंद को क्या ताहा? एकल इलेक्ट्रॉन बंध हुता या एकल इलेक्ट्रॉन बंध जिसमें एक परमाणू ही दूसरे परमाणू को इलेक्ट्रोन दे रहा है सांजेदारी पूरा पूरा नहीं दे रहा है अगर पूरा पूरा देता तो फास्पोरस के उपर धनावेश होता याद रखेंगे अगर ये इलेक्ट्रोन पूरा पूरा देता तो पास्पोरस के उपर कुन सा वेश होता धना वेश यहां हमको पूरा-पूरा नहीं दे रहा है बोलना क्या कर रहा है सांजेदारी के लिए दूसरे को दे रहा है क्लोरिन को इस तरह से ये रेकल इलेक्टरॉन बंधुता चिद्धान सजडन ने दिया इसके आत्रिक्त प्रकृति में ऐसे बहुत सारे योगिक होते हैं जिसको हम बोलते हैं उप सह संयोजी योगिक जिसमें हमको एक नए बंध की आवशक्ता होती है जिसमें ना तो इलेक्ट्रोन देना लेना होता है कोई परमानू इलेक्ट्रोन देता है न ग्रहन करता है और ना ही कोई परमानू आपस में इलेक्ट्रोन की साजेदारी करते हैं इसका विस्तृत अध्यन आप ग्यारवी में करेंगे लेकिन यहाँ पे हम उसकी भी चर्चा करते हैं तीसरा बंध होता है उप पहला बंध थाप का आइनिक दूसरा बंध थाप का सह सयोजक और तीसरा बंध जो बंधा है उसको हम उप सह सयोजक बंध कहते ही इसमें इलेक्ट्रोन ग्रहन किये जाते हैं या त्याग दिये जाते हैं दूसरे प्रकार में सह सयोजक बंध में इलेक्ट्रोन की साजह दारी होती है अब तीसरा एक तरह का और बंध होता है सह सयोजक बंध जिसमें आपका एकल इलेक्ट्रोन यूद्म मतलब एक जोड़ी इलेक्ट्रोन इसे कोई एक पर्मानूं दूसरे पर्मानूं को साजह के लिए देता है कक्छक में रखने के लिए देता है उपसासो जी बंध का एक उधारन जैसे हम लेते हैं यहां पर आइरन जो होता है आइरन के पर्मानूं क्रमान को देखते हैं तो 26 होता है इसमें डी ब्लाग जो अंतिम होता है उसमें 6 इलेक्ट्रोन होते हैं 3D में 1S 26 इलेक्ट्रोन में 1,2,3,4,5,6 कौन सी कक्षा में है 3D में और 4S में इसके अंतिम में होता है 2 इलेक्ट्रोन अगर यह आइरन अपने इस S के 2 इलेक्ट्रोन को बाहर निकाल देता है आइरन अपने S के 2 इलेक्ट्रोन को निकाल देता है तो यह प्लास 2 जिसको हम बोलते है फेरस कौन सा आक्सी करण अवस्था ले लेता है यह फेरस इसकी कक्षा कैसी हो गई खाली 3D में देखिए यहाँ पे 4S के बार 3,4P खाली होते है और यह 3D में जो 6 इलेक्ट्रोन है वो तीन कक्षकों में यूगमित हो जाते है फिर से देख लीजिए अगर हम आइरन का इलेक्ट्रोनिक विन्यास लेते हैं तो 1H2, 2H2, 2P6, 3H2, 3P6, 3D, 3D6, 4H2, 4P0 तो इसमें से आपका आइरन का जो 3D था उसमें 6 इलेक्ट्रोन है लेकिन 4S के 2 इलेक्ट्रोन बाहर निकल गए तो इसका अवस्था हो गया फेरस, फेरस आइन में बदल गया, आरन किसमें बदल गया, फेरस और इसके 6 इलेक्ट्रॉन किसमें आ गए 3D के? 3 कक्षकों में आ गए टोटल कितने कक्षक खाली दिख रहे हैं? 1, 2, 3, 4, 5, और 6 इस साइनाइट के द्वारा, साइनो आयन के द्वारा यहां एक-एक यूग इलेक्ट्रॉन दिया जाता है और यहां पे जो बंद बनता है उसको हम उपसा सोजी बंद कहते हैं उपसा सोजी बंद कैसे दर्शाते हैं? तो जैसे Fe2 प्लास यहां पे था किस ने दिया यहां पे? साइनाइट एक, दो, तीन, चार, पाँच, और छे तो जो दे रहा है एन लोन पेर दे रहा है तो इसका तीर का निशान इस तरह से इसको दर्शाया जाता है तो यह बंद कौन सा बंद कहलाता है? उपसा सयोजी बंद जिसका एक पूरा ध्याय आप कप्छा बारवी में उपसासोजी योगिकों के रसायन के बारे में पढ़ेंगी इसमें हम बहुत सारे गुणों को देखे आयनिक बंद सासोजी बंद उपसासोजी बंद जिसको इस सिध्धान्त में अश्टक सिध्धान्त में नहीं बताया गया है जैसे यह उधारन आपने देखा बिल्कुल विप्री थे अश्टक से तो यह सिध्धान जो अश्टक नियम था वो उपसासोजी बंद के बारे में नहीं बताता है और आपका कुछ नियम के अपवार भी हमको देखने को मिलता है धन्यवाद